उत्राखण में पर्याटन की अपार संभावनाओं को पूरा करती है यहां की सुदिव्ट सड़के रिशिकेश से चार धाम तक जाने वाली सड़कों के चोड़ीकरन का कारे लगभग पूरा होने को है लिहाजा जिसका लूफ यहां आने वाली पर्याटक भी लेने लगे हैं हाले में एनेश नेंटिफोर जो रिशिकेश चमबा और नई टीरी को जोड़ रहा है इसके बन्ने से मानन यहां के पर्याटक स्थलों को चार चान लग गए है इस सड़क के चोड़ीकरन से यहां आने वाली पर्याटकों में खासा उत्सा बना हुआ है बीते इनों यहां आने वाले दिल्ली और नईटा के पर्याटकों ने राज्जी के अलग-अलग जगाओ पर राइडिंग की और उन्होंने सरकार और प्रसाशन की सरहाना करते हुए कहा कि अब यहां आना बहुत असान और ग्रहन लग गया था लेकिन इस बार उम्मीद हैं कि यहां देश और दुनिया की ट्यूरिश्ट महुचेंगे तहां यहां के कारोबार्यों को फायदा मिल सकेगा और एक बार फिर से उत्राखंड परेटन पट्री पर लोट सकेगा कि उत्राखंड तो हमेशा हमारा फेवरिट रहा है डेस्टिनेशन जब भी हम खासकर हम बाइक में जाते हैं तो उपर से हमें उत्राखंड में इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि एक तो यहां के जो लोग हैं बहुत ही इनकी मिठी बोली है खाना पीना और हवा पानी बह कर दो मुझे लगता है कि आज से दो तिन साल पहले थोड़ी सी सड़के खराब थी अभी दो तिन साल मुझे लग रहा है कि सड़के काफी इंपरूब है खासकर के आप उत्राखर्ण और उत्रान चल वाले रोड पर देखेंगे तो खासकर बारिश को तेन काफी खराब रहती थी आज अब यह सीजन चुरू हो रहा है तो इसमें रोड काफी इन्होंने अच्छी बनाई है लास्त अपको कहीं दिक्कत नहीं आने वाली वहां पर डूड है आप जब अच्छी चीज के लोग बहुत अच्छे लोग है उस्से ओपर इन लों का खाना यूज्वली क्या होता है जब यूपी उता था यूपी में जाते हैं तो वहां पे ना खाना वो लोग बना याड़गे बनता यह सबसे बैस चीज है आदमी घुमने जात क्यांता उसे सबसे बड़िया खान और रहना ची होता है वह यह सबसे अच्छी मिलते है अभी तक उत्रागाण से अच्छा पीरेंस भार हम एंक हमेरे क्यालं ये दसवी और ग्यारवी बार है और हमें हमेशा का अच्छा experience रहा है इसलिए हम इस जगे को बार-बार explore करते रहते हैं